तो दोस्तों शुरुआत करते हैं Kill It Part 6 की। जैसा कि आपने पहले देखा था कि यूंजिन बार बार मिंजी से क्वेश्चन पूछ रही होती है। मिंजी रोने लग जाती है, फिर वो अपने रूम में चली जाती है और यूंजिन भी उसके पीछे जा रही होती है, लेकिन तभी वहाँ पर सोइन पहुँच जाता है और वो यूंजिन को रोक लेता है। लेकिन यूंजिन नहीं मान रही होती। फिर सोइन गुस्से में उससे बोल रहा होता है कि तुम्हें मिंजी को टाइम देना चाहिए। फिर यूंजिन कुछ भी नहीं बोलती और वहाँ से चली जाती है। कुछ देर बाद यूंजिन एक फ्यूनरल हाउस में जाती है और वहाँ पर मिन्यू की कुछ बची हुई चीज़ें देख रही होती है। उसी टाइम वहाँ पर एक पर्सन पहुँच जाता है। वो यूंजिन का फ्रेंड होता है। फिर यूंजिन से बोल रही होती है कि मुझे किम हिलो की ग्रैंड डॉटर मिल गई है और वही एक अकेली विटनेस थी जो कि मिनुक के बर्थडे पे अपीयर हुई थी। वो पर्सन पूछने लग जाता है, क्या तुम्हें कुछ पता चला कि उस दिन क्या हुआ था? यूंजिन कह रही होती है कि उस लड़की को कुछ भी याद नहीं, ऐसा वो कह रही है, लेकिन मुझे लगता है कि वो झूठ बोल रही है। वो पर्सन कहने लग जाता है कि तुम्हें उस लड़की को टाइम देना चाहिए क्योंकि वो उसके लिए भी एक शॉकिंग बात थी। उस टाइम पर वो एक छोटी बच्ची थी और उसके सामने उसके ग्रैंडफादर और म्यूनिक की डेथ हुई थी। मुझे पता है कि तुम नौ साल से वेट कर रही हो, लेकिन तुम्हें थोड़ा और वेट करना चाहिए। ये कहकर वो चला जाता है। वहीं पास में सोयन भी होता है और वो यूंजिन को देख रहा होता है। कुछ देर बाद यूंजिन चली जाती है। फिर सोयन उस जगह पर जाता है जहाँ पर यूंजिन खड़ी होती है और वो देख रहा होता है कि उसके सामने एक पर्सन की फ़ोटो होती है और वो फ़ोटो होती है मिन्युक की। तभी सोयन को याद आता है कि आज से नौ साल पहले जिसे पेवल ने मारा होता है शायद वो ही मिन्युक होता है। दूसरी ओर फिलिप रात को एक गेमिंग शॉप में होता है। फिर वो कुछ देर के लिए बाहर जाता है एक पर्सन से पैसे उधार लेने के लिए। पैसे लेने के बाद जब वो दोबारा शॉप में जाता है तो फिर वो देखता है कि वहाँ पर कुछ लोग होते हैं जो कि उसे ढूंढ रहे होते हैं। उन्हें देखकर वो डर जाता है और वहाँ से भाग जाता है। फिलिप एक जगह पर छुपा हुआ होता है, तभी उसके पास जी आई का कॉल आता है और वो फिलिप से कह रही होती है कि तुम्हें सेव वोनसुक को मरवाना होगा। फिलिप कह रहा होता है कि तीन दिन में ये काम हो जाएगा। जी आई कह रही होती है कि अगर ये काम नहीं हुआ तो फिर तुम्हें किसी की लाइफ से पे करना होगा और मुझे नहीं पता कि वो किसकी लाइफ होगी। और ये कहकर वो कॉल कट कर देती है। दूसरी ओर मिंजी अपने रूम में बैठकर रो रही होती है, तभी वहाँ पर सोइन पहुँच जाता है। फिर वो किचन में लेकर जाता है और वहाँ पर उसके लिए कुछ बनाता है। मिंजी खाना खाने जा रही होती है, तभी सोइन से बोलती है, क्या तुम्हें याद है कि मैं तुमसे पहली बार कब मिली थी? फिर सोइन याद कर रहा होता है कि आज से कुछ साल पहले मिंजी एक ब्रिज के पास खड़ी हुई होती है और वो ब्रिज से नीचे कूदने जा रही होती है, तभी वहाँ पर सोइन पहुँच जाता है। फिर वो उसे अपने साथ रेस्टोरेंट में लेकर जाता है और वहाँ पर खाना खिलाता है। मिंजी सोइन से बोल रही होती है कि मैंने तुमसे उस टाइम रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ तुम मुझे अपने साथ लेकर चलो, बस तुम्हें मुझे खाना देने की ज़रूरत है, मैं सर्वाइव कर लूँगी। सोइन मिंजी से बोल रहा होता है कि तुम्हें कल से स्कूल जाना चाहिए। तभी मिंजी उससे पूछती है कि तुमने यूंजिन को क्यों रोका? वैसे तुम्हें जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं जानना चाहती हूँ। सोइन कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है। जब वो अपने घर पे जा रहा होता है तभी उसे बाहर यूंजिन मिल जाती है। फिर यूंजिन सोइन को इनवाइट करती है टेरेस पर ड्रिंक के लिए और वो दोनों ड्रिंक करने के लिए चले जाते हैं। अगली सुबह यूंजिन मिंजी को कॉल करती है लेकिन वो पिक नहीं करती। फिर वो उसे मैसेज सेंड करती है और मिलने के लिए बुलाती है। मिंजी उसकी बात मान जाती है और वो उसके साथ बाहर चली जाती है। वो दोनों अपने साथ में सोन का डॉग लेकर जाते हैं एक स्टेडियम में और वहाँ पर उसके साथ खेल रहे होते हैं। कुछ देर तक खेलने के बाद दोनों साथ में बैठे होते हैं। तभी मिंजी यूंजिन से बोल रही होती है कि तुम उस पर्सन से कैसे मिली थी। यूंजिन बता रही होती है कि मैं पहली बार मिनुक से तब मिली थी जब मैं बीस साल की थी।
मेरे सारे फ्रेंड मुझे टीज़ करते थे क्योंकि मुझे अडॉप्ट किया गया था। उस टाइम पर मेरी हेल्प मिन्युक ने की और उसी ने मुझे बचाया। ऐसी थोड़ी और देर तक बात करने के बाद फिर वो दोनों एक शॉप में जाते हैं और वहाँ पर अपने लिए कॉस्मेटिक की कुछ चीज़ें खरीदते हैं। शॉपिंग करने के बाद वो वापस अपने अपने घर पर लौट जाते हैं। मिंजी अपने रूम में होती है, फिर वो अपने बेड के नीचे से एक बॉक्स निकालती है। जब वो उसे ओपन करती है तो फिर उसके अंदर एक ड्राइंग बुक होती है। उसमें एक ड्राइंग को देखकर वो याद कर रही होती है कि बचपन में उसने इस ड्राइंग को ड्रॉ किया होता है। तभी उसके सामने एक पर्सन आता है और वो पर्सन होता है मिन्युक। मिन्युक अक्सर मिंजी से मिलने आया करता था। इस वजह से मिंजी मिन्युक को जानती थी और उसने क्वेश्चन ही पूछा था कि उससे कि आपकी गर्लफ्रेंड कौन है। उस टाइम पर मिन्युक ने गर्लफ्रेंड का नाम तो नहीं बताया होता, लेकिन उसकी पर्सनैलिटी के बारे में बताया होता है और वो क्या काम करती है। इधर सोइन अपने सीक्रेट रूम में होता है, फिर वो गन लेता है और बाहर जा रहा होता है। फिलिप भी वहीं पर बैठा हुआ होता है। असेंबली मैन सीओ वॉन्सुक अपने घर पे होता है, तभी कुछ घंटे बाद वहाँ पर सोइन पहुँच जाता है और वो अपनी गन पॉइंट करके उसकी तरफ बोल रहा होता है कि तुम्हें कुछ क्वेश्चन के जवाब देने होंगे। वॉन्सुक उसका फेस नहीं देख पाता है क्योंकि सोइन उसके पीछे खड़ा होता है। वॉन्सुक पूछ रहा होता है कि तुम्हें कौन से क्वेश्चन पूछने हैं। फिर सोइन उससे बोल रहा होता है कि जो आज से 19 साल पहले इंसिडेंट हुआ था तुम्हें उसके बारे में बताना होगा। लेकिन वॉन्सुक बोलता है कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता। तभी सोइन उसे एक रिकॉर्डिंग सुनाता है जिसमें कि वो इस इंसिडेंट के बारे में जिक्र कर रहा होता है। रिकॉर्डिंग सुनने के बाद वॉन्सुक कह रहा होता है कि मैं सिर्फ ऑर्फनेज का डायरेक्टर था, मेरा और किसी चीज़ में कोई भी हाथ नहीं है, प्लीज़ तुम मुझे छोड़ दो। लेकिन सोइन नहीं मानता और उसे शूट करने जा रहा होता है। तभी उसे वॉन्सुक की ग्रैंड डॉटर की आवाज़ सुनाई देती है और वॉन्सुक के रूम में उसकी ग्रैंड डॉटर पहुंच जाती है। उसे देखकर सोइन वहीं पर छुप जाता है। वॉन्सुक अपने ग्रैंड डॉटर के थ्रू वहां से बाहर चला जाता है। फिर वो अपने रूम में कुछ बॉडीगार्ड्स को भेजता है। जब तक बॉडीगार्ड पहुंचते हैं तब तक सोइन वहां से चला गया होता है। अगली सुबह फिलिप अपने रूम में होता है, तभी वो टीवी ऑन करता है और वो देखता है कि वहां पर वॉन्सुक का एक इंटरव्यू लिया जा रहा होता है, वो भी लाइव। उसे देखकर वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है। फिर वो सोइन को ढूंढ रहा होता है लेकिन सोइन उसे नहीं मिलता है। फिर वो सोइन को कॉल कर रहा होता है और उसका कॉल भी पिक नहीं करता। दूसरी ओर युनजुन के फादर जेवान अपनी सेक्रेटरी जी हाई के साथ वॉन्सुक का वही इंटरव्यू देख रहे होते हैं। इंटरव्यू देखने के बाद जेवान वहां से बाहर जा रहा होता है, तभी वो रुकता है और जी हाई से बोल रहा होता है क्या तुम क्यूरियस नहीं हो? आज से 19 साल पहले जो यूनवो गायब हो गया था उसने मुझे फ़ोटो सेंड करी है। अगर तुम्हारी पर्सनैलिटी के मुताबिक बात करूं तो फिर तुम्हें अब तक मुझसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लेने चाहिए थे, लेकिन तुमने एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा। जी हाई कह रही होती है कि मैं सिर्फ आपका वेट कर रही थी कि आप मुझे पहले ये बात बताओ। जेवान कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद जी है यूनवू को कॉल करते पूछ रही होती है कि अब मैं क्या करना होगा। यूनवू कह रहा होता है कि वॉन्सुक तो नहीं मरा, लेकिन किसी न किसी को मरना ज़रूर होगा। इधर सोयुन अपने सीक्रेट रूम में होता है, तभी वहाँ पर फिलिप पहुँच जाता है और उससे पूछ रहा होता है कि वॉन्सुक अभी तक मरा क्यों नहीं है। सोयुन कहने लग जाता है कि मैं फेल हो गया हूँ। फिलिप पूछ रहा होता है कि इस चीज़ का क्या रीज़न है। सोयुन बोल रहा होता है कि कोई भी रीज़न हो सकता है। फिलिप गुस्से में कह रहा होता है कि ऐसा नहीं है कि तुम उसे नहीं मार सकते हो, लेकिन तुमने उसे नहीं मारा, ये तुम्हारी चॉइस है।
तुम्हें अपने पास्ट के बारे में जानना था और तुम्हें उसके लिए वॉन्सुक को मारना होगा। सोन कह रहा होता है कि मैं कोई और तरीका ढूंढ लूँगा अपने पास्ट के बारे में जानने के लिए, और जिस पर्सन ने तुम्हें मुझे वॉन्सुक को मारने के लिए भेजा था तुम उसे कॉल करो, मैं उसे एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलिप कह रहा होता है कि अगर तुम इन सारी चीज़ों से मूव ऑन करना चाहते हो और आराम से अपनी ज़िंदगी जीना चाहते हो, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। तुम एक किलर थे और किलर ही रहोगे। कहीं तुम ये सब योंगुन की वजह से तो नहीं कर रहे हो? सोइन बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो फिर तुम यही रीज़न मानो। फिलिप कुछ भी नहीं बोलता और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद सोइन अपना ड्रॉर ओपन करता है और वहाँ पर एक की चेन रखा हुआ होता है। वो की चेन उसे ऑर्फनेज की जो कॉरिडोर की वॉल होती है वहाँ पर मिलता है। वो की चेन रखा होता है यूनजिन ने। अगली सुबह वॉन्सुक अपने ऑफिस में होता है और वहाँ पर वो तेसु को बुलाता है। फिर वो चेक करा रहा होता है कि वहाँ पर कोई डिवाइस तो नहीं है जिससे कि उसकी जान को खतरा हो, लेकिन तेसु को कोई भी डिवाइस नहीं मिलता। फिर वॉन्सुक बोल रहा होता है मुझे लगता है कि ये सब जेवन या फिर युनवू करवा रहा है। फिर वो तेसु को फाइल देता है और कहता है कि तुम इसे कहीं पर छुपा दो। कुछ देर बाद वॉन्सुक रेडी होकर बाहर जा रहा होता है, तभी उसके घर के बाहर यूंजिन पहुंच जाती है। यूंजिन वॉन्सुक के पास जाती है और बोल रही होती है कि मैं तुमसे बात करनी। फिर वॉन्सुक कहता है कि मैं तुम्हें एक मिनट दूंगा। यूंजिन कह रही होती है कि आपकी जान खतरे में है। वॉन्सुक बोल रहा होता है कि मुझे तुम्हारी प्रोटेक्शन नहीं चाहिए। तभी यूंजिन रूडली तरीके से बात करती है वॉन्सुक से। फिर वॉन्सुक बोल रहा होता है कि तुम्हें ध्यान रखना चाहिए कि हमने ही तुम्हें घर प्रोवाइड किया था और खाने को खाना दिया था। इसके बाद यूंजिन बोल रही होती है कि किम जोंगकू, ली सांगपिल ये सारे युनवू के आर्सन केस के विटनेस थे और अब इन तीनों की मौत हो चुकी है, क्या तुम्हारा भी युनवू से कोई लेना देना है? वॉन्सुक बोल रहा होता है कि तुम गलत जगह पर पूछताछ करने के लिए आई हो, तुम्हें अपने एडॉप्टिव फादर के पास जाना चाहिए। ये कहकर वो चला जाता है। थोड़ी देर बाद वो एक पर्सन से मिलने के लिए पहुंचता है, लेकिन वो देखता है कि वहाँ पर पहले से ही जेवान मौजूद होता है। फिर वो जेवान के पास जाता है और बोल रहा होता है कि तुमसे बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ। जेवान कह रहा होता है कि तुम कुछ भी नहीं कर सकते और तुम्हें ये सब सहना ही पड़ेगा। वॉन्सुक कह रहा होता है कि तुम्हें याद रखना होगा कि मैं डूबूंगा तो फिर अकेला नहीं डूबूंगा, तुम्हें भी साथ लेकर डूबूंगा। जेवान वॉन्सुक से बोल रहा होता है कि तुम्हें याद रखना चाहिए इस पोजीशन पर मैंने तुम्हें ही पहुंचाया है। तुम एक डॉग की तरह हो और तुम्हें अपने मालिक के सामने ही अपनी दुम हिलानी चाहिए। ये कहकर वो चला जाता है। उसके जाने के बाद वॉन्सुक तेसु को कॉल करता है और बोल रहा होता है कि तुम्हें उन सारे ऑर्फनेज के बारे में पता लगाना है जिन्हें कि सेहान हॉस्पिटल स्पॉन्सर कर रहा है। कुछ देर बाद जेवान एक जगह पर जाता है और वहाँ पर तेसु उसका वेट कर रहा होता है। फिर जियाई कार से बाहर निकल जाती है और तेसु कार के अंदर जाकर बैठ जाता है। तेसु जेवान को बता रहा होता है कि मुझे वॉन्सुक ने उन सारे ऑर्फनेज के बारे में पता लगाने को कहा है जिसे कि आपका हॉस्पिटल स्पॉन्सर कर रहा है और जो आपने मुझे काम दिया था मैंने वो पूरा कर दिया है। फिर जेवान तेसु को एक बॉक्स देता है और बोल रहा होता है कि तुम्हें वॉन्सुक का भी ख्याल रखना होगा। तेसु वो बॉक्स लेता है और उसे बता रहा होता है कि कुछ दिन पहले वॉन्सुक को भी किसी ने अटैक करने की कोशिश की और उसे ऐसा लग रहा है कि ये सब युनवू या फिर आप करवा रहे हो। ये कहकर तेसु वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद तेसु वॉन्सुक के घर पे होता है। वॉन्सुक अपने रूम में नहीं होता है। फिर तेसु उसके रूम में जाता है और वहाँ पर उसकी आई ड्रॉप में कुछ मिला रहा होता है।
तभी वॉन्सुक वहाँ पर पहुँच जाता है और वो अपना आई ड्रॉप मांग रहा होता है और तेसु उसे आई ड्रॉप दे देता है। इधर दूसरी ओर जेवान एक फॉरेस्ट में जाता है। फॉरेस्ट के सेंटर में एक ऑर्फनेज बना होता है और जेवान उसी ऑर्फनेज के अंदर चला जाता है। वहाँ पर एक डॉक्टर होती है जो कि बच्चों को उनके नंबर से बुला रही होती है और उनके एक एक करके ब्लड सैंपल ले रही होती है। फिलिप अपने रूम में अपनी क्लाइंट यानी कि जी हाई से चैट कर रहा होता है। फिर वो एक फ़ोटो सेंड करती है और कह रही होती है कि अगर ये फ़ोटो तुम नंबर 88 को दिखाओगे वो समझ जाएगा कि इसका क्या मतलब है। अगली सुबह फिलिप सोइन से मिलने जा रहा होता है, तभी वो देखता है कि सोइन कहीं बाहर जा रहा होता है, उसे रोक लेता है और पूछ रहा होता है कि तुम कहाँ पर जा रहे हो। सोइन बोल रहा होता है कि जिस जगह के बारे में तुमने मुझे बताया था मैं वहीं पर जा रहा हूँ और मैं तुम्हें आखिरी बार वार्निंग दे रहा हूँ कि तुम्हें क्लाइंट को ढूंढना होगा, वो कौन है। ये कहकर वो चला जाता है। कुछ देर बाद वो एक फ्यूनरल हाउस में पहुंचता है और वहाँ पर एक फ़ोटो की तरफ देख रहा होता है और ये वही फ़ोटो होती है जिसे कि जी हाई ने फिलिप को सेंड करा होता है। जिस कवर्ड में वो फ़ोटो होती है उस पर लिखा हुआ होता है यूनजिन। फिर सोइन भी एक फ़ोटो निकालता है और उस फ़ोटो में वो इसी लड़की के साथ होता है जो कि उसके सामने होती है और उसे याद आ रहा होता है कि जब वो छोटा होता है तब वो इस लड़की से मिला होता है यानी कि यूनजिन से। जब यूनजिन सोइन से मिलती है तो फिर वो अपनी एक नोटबुक में चार नाम लिखती है और उससे कहती है कि तुम्हें एक नाम सेलेक्ट करना होगा अपने लिए। फिर सोइन अपना सोइन नाम चूज़ करता है और उसी टाइम पर यूनजिन उसका नाम सोइन रख देती है। इसके बाद वहाँ पर यूनजिन की मॉम आती है, फिर वो तीनों साथ में एक फ़ोटो खिंचवाते हैं और वही फ़ोटो सोइन के पास होती है। अब सोइन वापस चला जाता है और वो फिलिप के रूम में बैठा हुआ होता है। थोड़ी देर बाद फिलिप वहाँ पर पहुँचता है और वो सोइन से पूछ रहा होता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। सोइन कह रहा होता है कि मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, लेकिन तुम मुझे पहले वो क्लाइंट की फ़ोटो दिखाओ जो कि उसने भेजी थी। फिर फिलिप उसे फ़ोटो दिखाता है। फ़ोटो दिखाने के बाद सोइन कह रहा होता है क्लाइंट ने कहा था कि वो माँ और बेटी दोनों को मार देगी, लेकिन बेटी पहले ही मर चुकी है और किम जोंगकू को मारने के बाद मुझे ये फ़ोटो मिली थी जो मेरे पास है। इसके कुछ दिन बाद एक और मैसेज आया था कि टाइम बीत चुका है, लेकिन जो मदर और डॉटर हैं वो दोनों अभी भी ज़िंदा हैं। फिलिप कह रहा होता है इस बात का सिर्फ एक ही मतलब है कि एक नई लड़की को अडॉप्ट किया गया है और एक नए मदर और डॉटर रिलेशनशिप को फॉर्म किया गया है। जो हमारे साथ डिटेक्टिव रहती है उसका रियल नेम ली योंगुन है। योंगुन को बचपन में अडॉप्ट किया गया था और उसे यूनजिन की जगह लेनी पड़ती है और तब से उसका नाम यूनजिन पड़ गया था। और जो हमारे क्लाइंट है वो सिर्फ तुम्हें रोकने की कोशिश कर रही है कि तुम उसके पीछे ना जाओ। तभी सोन फिलिप से बोलता है कि तुम क्लाइंट से बोल दो हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट था वो अब ब्रेक हो चुका है। अगर क्लाइंट ने मदर और डॉटर को हर्ट करने की कोशिश करी तो फिर वो भी हर्ट होगा, यानी कि वो मारा जाएगा। ये कहकर वो चला जाता है। उसके जाने के बाद फिलिप क्लाइंट से बात कर रहा होता है और उसे बता रहा होता है इन सारी चीज़ों के बारे में। इधर युनवू अपनी नर्सरी में होता है और वहाँ पर मिंजी भी होती है। मिंजी युनवू से बोल रही होती है कि मैं तुम्हारी तरह एक पर्सन को जानती हूँ जो कि ज़्यादा बात नहीं करता है और उसका फेवरेट वर्ड है कि तुम ऊपर चली जाओ। वैसे उसे फूलों और पौधों से जानवर ज़्यादा पसंद हैं, लेकिन वो बहुत ही अच्छा पर्सन है। अगले दिन यूनजिन अपने कलीग यंग संग के साथ एक जगह पर जाती है जहाँ पर वॉन्सुंग का एक कैंपेन होता है। थोड़ी देर तक निगरानी रखने के बाद वो अपने कलीग को वहीं पर रुकने के लिए बोलती है और वो एक स्केच मेकर के पास चली जाती है। वहाँ पर वो किलर का स्केच बनवा रही होती है, यानी कि सोयुन का।
कंप्यूटर से पूरा स्केच तो तैयार हो जाता है, लेकिन उसमें फेस ढंग से नहीं आ रहा होता, सिर्फ उसमें आंखें नजर आ रही होती है। उसी टाइम यूंजिन के पास जंगवू प्रोसिक्यूटर का मैसेज आता है और वो उसे मिलने के लिए बुलाता है। यूंजिन उससे मिलने के लिए चली जाती है और उसे स्केच दिखा रही होती है किलर का। जंगवू स्केच को देख रहा होता है और कह रहा होता है कि लगता है ये बहुत ज़्यादा रफ गाय है। अचानक से यूंजिन बार बार उस स्केच में जो फेस बना होता है उसकी आंखें देख रही होती है। अचानक से वो आधा फेस कवर करती है, फिर उसे सोयुन का फेस याद आता है और वो बिल्कुल इन आंखों से मैच खा रहा होता है। उसी टाइम वो सोयुन से मिलने के लिए उसके क्लिनिक में जाती है, लेकिन वो वहाँ पर नहीं होता। फिर वो आसपास की तलाशी ले रही होती है, तभी उसे एक कवर्ड में कैडोकोलिन ड्रग्स मिलता है और इसी ड्रग्स का यूज़ करा गया होता है उन तीनों पर्सन को मारने के लिए जो कि यूनवू के केस में इन्वॉल्व होते हैं। यूंजिन वो ड्रग वहीं पर रखती है और वो सोयुन का जो मेडिकल सर्टिफिकेट होता है उसकी फ़ोटो खींच रही होती है। उसी टाइम सोयुन वहाँ पर पहुँच जाता है और यूंजिन से पूछ रहा होता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। यूंजिन कह रही होती है कि मैं तुमसे मिलने के लिए आई थी, लेकिन सोयुन कहता है कि मेरे पास टाइम नहीं है और वो वहाँ से जा रहा होता है। तभी यूंजिन रोकती है और पूछ रही होती है कि प्लीज़ तुम मुझे बता दो आखिर में तुम कौन हो, तुम हैंसोल ऑर्फनेज के नंबर 88 हो ना? सोयुन थोड़ा सा सरप्राइज हो जाता है। फिर यूंजिन कह रही होती है कि मैं तुम्हारा वेट कर रही थी कि तुम मुझे ये बात बताओ, क्या तुम्हें अडॉप्ट करके अमेरिका ले जाया गया था? ऐसा लगता है कि तुम्हें तुम्हारा लाइसेंस भी वहीं से मिला है। सोयुन हाँ कहता है। फिर यूंजिन पूछ रही होती है कि तुम्हारे पेरेंट्स के बारे में क्या? सोयुन बता रहा होता है कि उन दोनों की मौत हो चुकी है। ये कहकर सोयुन भी वहाँ से चला जाता है। फिर यूंजिन भी बाहर जाते है और देखते हैं कि सोयुन की वहाँ पर बाइक नहीं होती और उसे लगता है कि सोयुन वहाँ से कहीं बाहर चला गया है। फिर वो सोयुन के घर पे जाती है और उसके रूम में जाके तलाशी ले रही होती है। उसे रूम में कैमरा मिलता है और फोटोज चेक कर रही होती है, तभी उसे शोर सुनाई देता है। फिर वो कैमरे को रखती है और वहीं पर छुप जाती है। सोयुन वहाँ पर आता है और वो देखता है कि कैमरे की लाइट ऑन होती है। फिर वो कैमरे को लेता है और वहाँ से चला जाता है। फिर यूंजिन भी रूम से बाहर जा रही होती है, तभी सोयुन उसे देख लेता है क्योंकि वो वहीं पर छुपा हुआ होता है। बाहर पहुंचकर यूंजिन किसी से बात कर रही होती है और वो उसे एक फ़ोटो सेंड करती है ताकि वो इस आदमी के बारे में पता लगा सके। सोयुन अपने क्लिनिक के बाहर खड़ा होता है, तभी उसके पास क्लाइंट यानी कि यूनवू को कॉल आता है। यूनवू कह रहा होता है कि जितना तुम सच्चाई के करीब जाओगे उतना ही तुम्हारे लिए पेनफुल होगा। मैंने तुम्हें ऑर्डर दिया था कि तुम्हें वॉन्सुक को मारना है, लेकिन तुम ये काम नहीं कर पाए। सोयुन कह रहा होता है कि मेरी ये गलती नहीं है बल्कि ये मेरी चॉइस है। तभी यूनवू बोलता है कि मैं भी तुम्हें एक नई चॉइस दे रहा हूँ, तुम तीन घंटे के अंदर वॉन्सुक को मार दो। अगर ऐसा नहीं किया तो फिर मैं तुम्हारे आसपास के जितने भी लोग हैं उन्हें एक एक करके मारता चला जाऊँगा। तभी सोयुन देखता है कि दूसरी साइड यूंजिन खड़ी होती है रोड पर और वो क्रॉस करने जा रही होती है रोड। सोयुन यूनवू से बोल रहा होता है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम किसे मारोगे, मेरे लिए मेरा पास इंपॉर्टेंट है। तभी वॉन्सुक अपनी कार की स्पीड बढ़ा देता है। तभी सोयुन देखता है कि यूंजिन रोड क्रॉस करने जा रही होती है, उसकी तरफ एक तेज़ी से कार आ रही होती है। फिर वो भागकर यूंजिन के पास जा रहा था उसे बचाने के लिए। तो दोस्तों यहीं ख़त्म होता है ये पार्ट।